Bihar board class eleventh November monthly exam 2023 का देख सकते हैं chemistry का ओरिजिनल question paper आप विषय कोड भी मिला सकते हैं। हूबहू आए, यही आएगा दोस्तों। ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव कैसे डाउनलोड करना है मैं आपको बताऊंगा। पहले दोस्तों आंसर देख लीजिए, एक एक ऑब्जेक्टिव को पूरा रट लीजिए, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि पीडीएफ कैसे डाउनलोड करना है। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, इसी वीडियो में आपको बताऊंगा ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव का पीडीएफ कैसे डाउनलोड करना है। देखिए दोस्तों, एक से तीस तक ऑब्जेक्टिव रहेगा, जिसमें आपको पच्चीस प्रश्नों का ही उत्तर देना है। तो हम पूरा तीस ऑब्जेक्टिव का आंसर आपको बताएंगे, तो आपको पच्चीस ही बना के आना है और पीडीएफ डाउनलोड कर लेना है ताकि एग्जाम में आप लोग छाप सके। पहला प्रश्न करा, इलेक्ट्रॉन की खोज का श्रेय किसे दिया जाता है? तो इसका आंसर आपका एक का सी हो जाएगा, थॉमसन को। देखिए हम फटाफट आंसर बताते जाएंगे, टाइम आपका वेस्ट नहीं करेंगे। दो नंबर का है, अफवाहू के सिद्धांत के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी का कक्षा पहले भरनी चाहिए? तो दो का आंसर आपका डी हो जाएगा, टू एस। ठीक, चलिए तीसरा प्रश्न करा है कि प्रमुख क्वांटम संख्या का वर्णन करता है। तो तीन का आंसर आपका क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन की स्पिन। ठीक ना। उसके बाद चार नंबर का है, कक्षक जिसका एल बराबर वन है उसका आकार। तो इसका करेक्ट आंसर जो है चार का आपका बी हो जाएगा, डम्बल है। चलिए फटाफट हम आंसर बताते जाएंगे। उसके बाद दोस्तों पीडीएफ भी मैं आपको बताऊंगा कैसे डाउनलोड करना है। ठीक, और दोस्तों चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम पूरा पेपर डालेंगे एलेवेंथ का, पूरा एग्जाम का, साइंस आर्ट्स कॉमर्स सभी का। और दोस्तों मैं आपको अगले एग्जाम में भी हेल्प करूंगा, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पाँच नंबर प्रश्न करा है, वह तत्व जो विद्युत संयोजकता प्रदर्शित नहीं करता है। तो पाँच का आंसर आपका क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, कार्बन। छः नंबर प्रश्न करा है, किसी तत्व का वह गुण जो उसके रासायनिक व्यवहार को निर्धारित करता है वह है। तो छः का आंसर आपका बी हो जाएगा, किसी तत्व की संयोजकता। दोस्तों मैं आपको बता दूंगा पीडीएफ कैसे डाउनलोड करना है ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव का, तो वीडियो को देखते रहिएगा। सात नंबर का है, कक्षक टू पी जेड की चुंबकीय क्वांटम संख्या क्या है? तो सात का जो आंसर होगा दोस्तों ए हो जाएगा। उसके बाद देखिए ग्यारह नंबर प्रश्न, सॉरी सात हो गया, आठ नंबर देख सकते हैं, नौ नंबर का ओरिजिनल question paper है। आठ नंबर का है, थ्री डी ऑर्बिटल के लिए नॉइस नॉइस की कुल संख्या है। तो आठ का आंसर आपका बी हो जाएगा, दो। नौ नंबर का रहा है कि तात्विक अवस्था में किसी परमाणु की ऑक्सीजन ऑक्सीकरण संख्या होती है। तो नौ का आंसर आपका बी हो जाएगा, जीरो। दस नंबर का रहा है, निम्नलिखित में से किस यौगिक में एम एन उच्चतम ऑक्सीकरण अवस्था प्रदर्शित करता है? तो दस का आंसर आपका ए हो जाएगा, के एम एन ओ फोर। ग्यारह नंबर का रहा है कि H four ten six minus में वन की एल की ऑक्सीकरण अवस्था है। तो इसका आंसर जो है आपका ग्यारह का, ग्यारह का आंसर आपका सी हो जाएगा प्लस वन। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए दोस्तों। बारह नंबर का रहा एक मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड में शून्य इलेक्ट्रोड विभव होता है क्योंकि, तो बारह का आंसर आपका बारह का डी हो जाएगा, हाइड्रोजन सबसे हल्का तत्व है। उसके बाद दोस्तों तेरह नंबर प्रश्न का रहा है कि अभिक्रिया अभिक्रिया X C L two plus six O H minus गर्म सांद्र C L O three plus Y C L plus three H two O में एक्स और वाई में मान है। तो तेरह का जो आंसर होगा आपका सी हो जाएगा, सी, एक्स बराबर तीन और वाई बराबर पाँच। चलिए अगला प्रश्न चौदह नंबर का है, किसी यौगिक में किसी तत्व की ऑक्सीकरण संख्या का मूल्यांकन कुछ नियमों के आधार पर किया जाता है, इस संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा नियम सही नहीं है? तो चौदह का जो आंसर होगा आपका चौदह का ए हो जाएगा, हाइड्रोजन की ऑक्सीकरण संख्या हमेशा प्लस वन होती है। उसके बाद दोस्तों देखिए पंद्रह नंबर प्रश्न, पंद्रह नंबर का रहा है कि H two S O four एक प्रबल ऑक्सीकरण एजेंट के रूप में कार्य करता है, किस अभिक्रिया में यह ऑक्सीकरण एजेंट के रूप में कार्य नहीं करता है? तो पंद्रह का जो आंसर होगा आपका पंद्रह का डी हो जाएगा। सोलह नंबर का रहा निम्नलिखित में से किस परमाणु में तीन अयुग्म अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होते हैं? तो सोलह का आंसर जो है आपका दोस्तों, सोलह का आंसर आपका सी हो जाएगा, सी एन। सत्रह नंबर प्रश्न का रहा एक oxide ion O two minus का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है, तो इसका जो आंसर होगा दोस्तों सत्रह का आंसर आपका डी हो जाएगा, डी डी हो जाएगा one S two two S two two P two P six. उसके बाद अठारह नंबर प्रश्न कर रहा है निम्नलिखित में से कौन सा अन्य के साथ आइसो आइसो इलेक्ट्रॉनिक नहीं है? तो अठारह का आंसर आपका सी हो जाएगा एन ए प्लस। उसके बाद देखिए उन्नीस नंबर का रहा है कि तांबे के बारे में कौन सा कथन गलत है? तो उन्नीस का जो आंसर होगा आपका उन्नीस का सी हो जाएगा, तांबे के परमाणुओं का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, ठीक। उसके यह जो है दिया है यह गलत है। चलिए बीस नंबर का रहा है कि एक हज़ार ग्राम पानी में एक सौ बीस ग्राम यूरिया मोलर द्रव्यमान सिक्स यू घोल कर तैयार किए गए घोल का घनत्व एक दशमलव पंद्रह ग्राम मिलीलीटर है, इस विलयन की मोलरता है। तो बीस का जो आंसर होगा आपका बीस का बी हो जाएगा two point zero five milli M. इक्कीस नंबर का रहा है कि तापमान में वृद्धि के साथ निम्नलिखित में से कौन सा परिवर्तन होता है? तो इक्कीस का आंसर आपका ए हो जाएगा मेलेलिटी। बाईस नंबर का रहा है methyl alcohol C H three O H का पाँच दशमलव दो मोल जलीय घोल की आपूर्ति की जाती है, घोल में मिथाइल एल्कोहल का मोल प्रभाव क्या है? तो बाईस का जो आंसर होगा आपका बाईस का डी हो जाएगा, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो आठ सिक्स। तेईस नंबर प्रश्न करा किसी विलयन के मोल प्रभाज की गणना कैसे की जाती है? तो तेईस का जो आंसर होगा आपका, तेईस का सी हो जाएगा विलय के मोलों की संख्या विलायक बटे विलयन के मोलों की कुल संख्या। उसके बाद दोस्तों चौबीस नंबर प्रश्न कर रहा है कि किसी विलयन में मोल प्रभाज किसी घटक के द्रव्यमान प्रतिशत से किस प्रकार संबंधित है? तो चौबीस का आंसर आपका चौबीस का सी हो जाएगा, यह संबंधित नहीं है। पच्चीस करा यदि किसी घोल में किसी घटक की अधिक मात्रा मिला दी जाए तो उसका मोल प्रभाज कैसे बदल जाता है? तो पच्चीस का आंसर आपका बी हो जाएगा, यह बढ़ता है। छब्बीस नंबर का रहा एक यौगिक का मूलानुपाती सूत्र और आणविक द्रव्यमान क्रमशः सी एच टू ओ और एक सौ अस्सी ग्राम है, यौगिक का आणविक सूत्र क्या होगा? तो छब्बीस का आंसर आपका सी हो जाएगा, सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स। चलिए सत्ताईस नंबर प्रश्न कर रहा है एक क्षारीय माध्यम में के एल के के एल के वन मोल द्वारा अवकृत किए गए के एम एन ओ फोर के मोलों की संख्या है। तो सत्ताईस का आंसर आपका सी हो जाएगा दो। अट्ठाईस का रहा है निम्नलिखित में से किसमें अणुओं की संख्या अधिकतम है? तो अट्ठाईस का आंसर ये हो जाएगा दो ग्राम, एच टू एच टू बटे टू जी एच टू। उसके बाद उनतीस का रहा है सत्तर डिग्री सांद्री एच एन ओ थ्री की मात्रा किसका उपयोग अढ़ाई सौ M L two M H N O three तैयार करने के लिए किया जाना चाहिए? तो उनतीस का आंसर आपका क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, डी हो जाएगा उनतीस का आंसर। उसके बाद दोस्तों तीस नंबर प्रश्न कह रहा है कि आवर्ती सारणी का, आवर्त सारणी का नौवां तत्व रहता है। तो तीस का आंसर आपका ये हो जाएगा दूसरी आवर्त में। देखिए सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी आप यहाँ देख सकते हैं। चलिए हम आपको बताते हैं ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव का पीडीएफ कैसे डाउनलोड करना है। पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए आपको गूगल खोल लेना है, गूगल में सर्च करना है general twenty four news. General twenty four news लिख के आपको सर्च मार देना है। फर्स्ट नंबर वेबसाइट दिखेगा general twenty four news dot in, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों इस पर क्लिक कीजिएगा इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। यहाँ देखिए Bihar board कक्षा ग्यारहवीं परीक्षा 2023 का, यहाँ अंग्रेजी का पोस्टर लगा है, इसका मतलब अंग्रेजी नहीं मिलेगा, सभी विषय का मिलेगा। उस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद देखिए नीचे आना है, नीचे देखिए जो भी आप डाउनलोड करना चाहते हैं, देखिए फिजिक्स, chemistry, इंग्लिश, हिंदी। देखिए chemistry यहाँ है, ऑब्जेक्टिव यहाँ से ऑब्जेक्टिव वाले सेक्शन से, सब्जेक्टिव यहाँ से सब्जेक्टिव वाले सेक्शन से डाउनलोड कर लीजिएगा। अभी आइए हम पीडीएफ लगा दिए हैं, डाउनलोड कर लीजिए।